तो दोस्तो अब अब चाहें तो सिर्फ आधार EKYC करके घर पैठे ही driving license बना सकते हैं driving license बनाने के लिए अब आपको RT office नहीं जाना पड़ेगा लगबख सभी state में आधार EKYC से driving license बनना शुरू हो गया है तो regular driving license बनाने से पहले आपको learner license बनाना होता है तो सबसे पहले हम बिना RT office जाए learner license बनाने का विल्कुल complete और live process देखेंगे तो चली शुरू करते हैं इसके लिए आपको परिवहन सेवा के इस portal पे आना है इस portal का direct link आपको वीडियो के description में मिल जाएगा मैं आपको laptop पे बता रहा हूँ आप सेम यही चीज़ को अपने mobile से भी कर सकते हैं तो यहाँ पर आपको license related services में आना है यहाँ पर आप driver और learner license में more पर click करेंगे फिर select state name पर click करके यहाँ से आप अपने state name को select करेंगे सब इस state के list दिख जाएगी आपके state में जितने भी contactless और फेस्टे services अवेलेवल होंगी उसकी list आ जाएगी तो मेरे state में सिर्फ learner license से contactless बनाए जा सकता है तो मैं यहाँ पर skip पर click करूँगा फिर इस तरह का dashboard आएगा यहाँ पर आपको apply for learner license का option दिखेगा इस पर आप click करेंगे यह आप चाहें तो उपर भी यहाँ पर learner license में click करके application for new learner license पर click कर सकते हैं तो learner license बनाने के लिए आपको किन-किन चीजों की जरुद पड़ेगी उसकी list दिख जाएगी तो हमें यहाँ पर continue पर click करना है category में आपको applicant does not hold any driving license और learner license को ही select रहने देंगे यहाँ पर आपको general ही select रहने देना है फिर यहाँ से अपना rt office select करेंगे select पर click करेंगे सभी rt office के list आएगी यहाँ से आप अपने rt office को select करके submit पर click करेंगे अब इके वर्सी करने के लिए आपके सामने दो option खुल कर आएगा submit via अधार authentication और submit without अधार authentication इसके लिए आप अधार नंबर को select करेंगे अधार कार्ट नंबर देकर जेने टोटी पर click करेंगे आपके इस अधार कार्ट से link one नंबर पर OTP जाएगा OTP देकर इसके सभी terms को यहाँ से accept करेंगे फिर निछे authenticate पर click करेंगे फिर आपके अधार कार्ट का complete detail आजाएगा आपका नाम, father name, date of birth और complete address लिखा होगा और आपके अधार कार्ट का photo भी यहाँ पर आजाएगा फिर यहाँ पर proceed पर click करेंगे फिर आपके सामने एक application form खुल कर आएगा इस application form में कुछ detail पहले से दी गई होगी और कुछ detail आपको यहाँ पर manually देना होगा सबसे पहले हम यहाँ पर RTO office select करेंगे select RTO पर click करेंगे RTO office को select करेंगे फिर यहाँ पर place of birth में आएगे और यहाँ पर आप अपने जनम स्थान को लिखेंगे फिर यहाँ से अपना qualification select करेंगे आप कहां तक पढ़े हैं उसे आपको select करना है फिर यहाँ पर अपना blood group बताएंगे अगर आपको खुद का blood group पता नहीं है तो यहाँ पर आप unknown select कर सकते हैं फिर यहाँ पर अपना email id देंगे और यहाँ पर आप अपना एक mobile number देंगे अगर आपके body पर कोई identification mark है तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं जैसे कि अगर आपके sir पर कोई cut का निसान है तो यहाँ पर लिखेंगे cut on head address में कुछ detail पहले से होगा कुछ detail आपको देना होगा जैसे कि मुझे यहाँ पर sub district select करना है और यहाँ पर मुझे village या town का नाम बताना है तो मैं यहाँ पर town select करूंगा फिर select पर click करके town select करेंगे आप इस address पर कितने सालों से रह रहे हैं उसे यहाँ पर आप type करेंगे अगर आप जनम से रह रहे हैं तो यहाँ पर आपको अपना edge type करना है अब यहाँ पर आपको थोड़ा ध्यान देना है आप two wheeler के लिए driving license बनाना चाहते हैं या four wheeler के लिए या दोनों के लिए उसे आप यहाँ पर select करेंगे अगर आप सिर्फ two wheeler के लिए driving license बनाना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको motorcycle with gear को select करना है फिर इस arrow के symbol पर click करेंगे यह यहाँ पर select हो जाएगा इसी तरह से अगर आप two wheeler के साथ-साथ four wheeler के लिए भी driving license बनाना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको light motor vehicle को select करना है फिर से arrow पर click करेंगे आपको वो भी यहाँ पर select हो जाएगा इसी तरह से यहाँ पर आपको कई परकार के vehicle की category मिल जाएगी आप इन सारे vehicle का driving license यहाँ पर बना सकते हैं यहाँ पर आपसे पुछा जा रहा है क्या आपने driving किसी driving school से सीखा है या नहीं अगर सीखा है तो इसे आप टिक कर सकते हैं नहीं सीखा है तो इसे आपको as it is रहने देना है इसे कुछ नहीं करना है नीचे declaration में आएंगे self declaration form 1 पर click करेंगे फिर आपके सामने इस रखा पप आएगा यहाँ पर आपसे कुछ सवाल पुछा जा रहा है इन सभी सवालों को आपको ध्यान से पढ़ना है और इसका जवाब आपको यहाँ पर yes या no में देना है वैसे इन सभी सवालों को जवाब इस तरीके से आपको देना है first में no रहेगा second में yes रहेगा इस तरह से नीचे सभी में आपको no से लेक करना है फिर यहाँ पर अपना declaration देंगे फिर submit पर click करेंगे self declaration submitted successfully अब back पर click करेंगे यहाँ पर आपसे पुछा जा रहा है कि आप organ donate करना चाहेंगे तो हम नहीं करना चाहेंगे no select करेंगे फिर submit पर click करेंगे फिर ok पर click करेंगे your application has been accepted का message आएगा ok पर click करेंगे फिर से ok पर click करेंगे congratulations your application has been submitted successfully फुली फिर से ओके पर क्लिक करेंगे, आपके सामने एक application reference नमबर आ जाएगा, इसे आपको screenshot करके या copy करके रख लेना है, वैसे आपके register mail नमबर पर भी ये application नमबर चला गया होगा, फिर next पर क्लिक करेंगे, फिर capture code को देकर submit पर क्लिक करेंगे, तो हमने यहाँ पर दो step को complete कर दिया है, application form फिल हो गया है, और चुकि हमने यहाँ पर आधार EKYC कर दिया है, इसलिए हमें यहाँ पर कोई भी document अपलोड नहीं करना है, बस हमें यहाँ पर एक signature अपलोड करना होगा, और जो photo आपके अधार कार्ट पर होगा, से मुबही photo आपके learner license पर और आपके driving license पर print होकर आ जाएगा, तो signature अपलोड करने के लिए आपको यहाँ पर proceed पर क्लिक करना है, यह देखिए आपके अधार कार्ट का photo यहाँ पर आ गया है, बस हमें signature अपलोड करना है, signature आपका 20KB से ज़्यादा file size का नहीं होना चाहिए, और वो jpg format में होना चाहिए, signature अपलो अब next पर क्लिक करेंगे, फिर से capture code को देकर submit पर क्लिक करेंगे, अब हमें यहाँ पर free payment करना है, इसके लिए आप proceed पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको total कितना payment करना है, वो total amount आपको दिख जाएगा, मेरे state में learner license बनाने के लिए 420 पर लिया जा रहा है, आपके state में यह पैसा कम या ज्यादा हो सकता है, आप इस payment का breakdown यहाँ पर देख सकते हैं, कि आपको किस तरह से यहाँ पर payment लिया जा रहा है, तो payment करने के लिए यहाँ पर select पर click करेंगे, और यहाँ से अपने payment gateway को select करेंगे, फिर capture code को यहाँ पर देकर pay now पर click करेंगे, फिर terms को accept करके proceed for payment पर click करेंगे, फिर आपके सामने bank का payment gateway आजाएगा, आप चाहें तो debit card, credit card, net banking या UPI से इस payment को pay कर सकते हैं, तो हम UPI से pay करेंगे, UPI पर click करेंगे, आप UPI ID से pay करना चाहते हैं, या QR code से, तो हम QR code से pay करेंगे, फिर confirm पर click करेंगे, फिर QR code को scan करके इस payment को pay करेंगे, यह transaction status is success, okay पर click करेंगे, payment complete हो चुका है, कुछ second यहाँ पर wait करेंगे, फिर यह आपको automatic इस page पर redirect कर देगा, देख सकते हैं कि payment success हो चुका है, आप चाहें तो यहाँ पर click here for print receipt पर click करके, अपने payment receipt को download भी कर सकते हैं, फिर अपने application receipt को select करेंगे, इस capture code को देकर print receipt पर click करेंगे, य फिर आपके application का complete detail आएगा, नीचे आएंगे, हमने यहाँ पर सभी stage को complete कर दिया है, चुकि हमने यहाँ पर अधार EKYC कर दिया था, इसलिए हमें यहाँ पर slot booking नहीं करना है, तो application अभी under processing में है, तो process से हटाने के लिए सबसे पहले हमें यहाँ पर एक video watch करना होगा, उसके क्लिक करेंगे, फिर यहाँ पर video on road safety पर इस play वाले icon पर क्लिक करेंगे, फिर यह video चलने लगेगा, इस video को आपको पूरा देखना है, अगर आपने इस video को बीच में ही रोग दिया, तो आपका verification complete नहीं होगा, फिर से आपको दोबारा video देखना पड़ेगा, तो video को चलने द यह video लगभग 11 से 12 मिनिट का है, तो इसे आपको चलने दिना है, तो जैसे कि आप देख सकते हैं, मैंने यहाँ पर पूरा video देख लिया है, देखिए अब 5 सिकेंड सिर्फ बचा है, यहाँ पर आप confirmation को टिक करेंगे, फिर submit पर क्लिक करेंगे, अब learner license के लिए आपको online test दे है, फिर यहाँ पर आपको अपना data उबर देना है, फिर यहाँ पर आपसे एक password मांगा जाएगा, तो यह password आपके registered mobile नमबर पे चाता है, उसी password को यहाँ पर आपको तीन मौके मिलते हैं, इन तीन मौकों में आपको इस online test को pass करना है, अगर आप pass नहीं कर पाएंगे, तो आ इतना करने के बाद बस आपको online learner license के लिए test देना है, test में pass हो जाने के तुरंद बाद आप चाहें तो portal से अपना learner license PDF में download कर सकते हैं, so next video मैं आपको ताऊंगा, कैसे आप online learner license के लिए test दे सकते हैं, और कैसे आपना learner license PDF में download करेंगे, so next video सबसे पहले आपको मिल सके, इसके आप चैनल को सब्सक्राइब कर ले, और अगर आप इसी तरह का कोई भी online काम हमसे घर बैठे करवाना चाहते हैं, तो आप इस number पर WhatsApp कर सकते हैं, वीडियो पसंद आए तो इससे like करें, दोस्तों को साथ जरूर शेयर करें